लाठी डंडों से हमला कर बाइक लूटने वाले एक आरोपी को चांदर थाना पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जबकि दूसरा आरोपी फिलहाल फरार है, जिसकी गिरफ्तारी के प्रयास जारी हैं। पुलिस ने आरोपी के कब्जे से लूटी हुई बाइक को बरामद कर लिया है। पलवल चांदर थाना प्रभारी देवेंद्र सिंह ने बताया कि उन्हें मुखबिर खास द्वारा सूचना प्राप्त हुई थी कि लूटपाट करने वाला एक आरोपी गांव किठवाड़ी के पास हनुमान मंदिर के समीप मौजूद है, जो कि कहीं बाहर जाने की फिराक में है। सूचना मिलते ही टीम गठित की गई, मौके पर दबिश दी गई और आरोपी को काबू कर लिया गया। पूछताछ में आरोपी ने अपना नाम विष्णु निवासी गांव किठवाड़ी बताया। आरोपी के कब्जे से बाइक को बरामद कर लिया गया है। आरोपी ने अपने एक अन्य साथी के साथ इकतीस अक्टूबर की रात अकबरपुर डकौरा निवासी नरेश पर हमला कर बाइक लूटी थी, जिस संबंध में पीड़ित नरेश की शिकायत पर एक नवंबर को मामला दर्ज कर लिया गया। पुलिस ने आरोपी को अदालत में पेश कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। फरार और आरोपी की गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं।
ये इकतीस तारीख की रात को हमें सूचना मिली थी कि कोई नरेश नाम का है ये कंप्लेनेंट, ये अपने ताराका से और डकोरा जा रहा था, डकोरा गांव का रहने वाला है और एएलएम के पद पे जॉब करता है पावर डिपार्टमेंट में। तो ये ताराका और डकोरा रोड पे जैसे वहाँ पहुँचा तो कोई दो लड़के थे, उन्होंने कह रहा है जी डंडा लिए हुए थे हाथ में और मेरी मोटरसाइकिल उन्होंने छीन ली। तो जैसे हम इन्वेस्टी इन्होंने कंप्लेंट दी, हमने मुकदमा दर्ज किया और मुकदमे के बाद हमारे इन्वेस्टिगेशन में इसमें जो है ये विष्णु सन ऑफ भरतलाल है, किठवाड़ी का रहने वाला है ये, और एक लड़का राहुल है जो इसके गांव का रहने वाला है। इन दोनों ने इस वारदात को अंजाम दिया था। तो हमने विष्णु सन ऑफ भरतलाल को तो गिरफ्तार कर लिया और उससे जो छीनी गई मोटरसाइकिल थी वो बरामद कर ली और दूसरा राहुल की गिरफ्तारी के अभी जो है ना प्रयास जारी है।
फरार है वो अभी।
हाँ, वो अभी फरार है।